Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है functions of thyroid hormone. देखिए, functions of thyroid hormone में मैं आपको एक सीक्वेंस के टाइप में बताऊंगा कि सबसे पहले एक बच्चा है, वो क्या है, जब ग्रो कर रहा है तो उसमें बेसल एक्टिविटी चलती हैं। क्या चलती हैं? बेसल एक्टिविटीज़, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जब खाना पीना स्टार्ट करता है तो क्या क्या खाएगा वो? प्रोटीन खाएगा, फिर कार्बोहाइड्रेट खाएगा, फिर उसके बाद क्या खाएगा? फैट खाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद उसको कुछ बीमारी हो जाएगी तो उसका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा और उसकी ग्रोथ भी होने लगेगी, ठीक है। अजीब सा है कि उसकी ग्रोथ भी होने लगी है, टेम्परेचर भी इंक्रीज हो रहा है। फिर वो डॉक्टर को दिखाने गया तो उसकी क्या हार्ट बीट चेक करी गई, सबसे पहले कार्डियक एक्टिविटी चेक करी गई, फिर उसको सांस ली गई, रेस्पिरेशन एक्टिविटी चेक करी गई, पेट में चेक किया गया, जीआईटी वाली एक्टिविटी चेक करी गई और फिर सीएनएस वाली एक्टिविटी चेक करी गई। तो एक तरह से ये मैं आपको ये याद करने के लिए ईजी तरीका बता रहा हूँ। एक्शन ऑन मेटाबॉलिक रेट, पहले तो ये फंक्शन है बेसल एक्टिविटी वाला, ठीक है। फिर उसने प्रोटीन खाया तो एक्शन ऑन प्रोटीन मेटाबॉलिज्म, फिर कार्बोहाइड्रेट, फैट, ये चीज़ें उसने खाई थी। फिर उसका टेम्परेचर बढ़ गया बॉडी का और उसकी ग्रोथ होने लगी। डॉक्टर के पास गया तो उसका ब्लड भी चेकअप हुआ और कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का भी चेकअप किया स्टेथोस्कोप वगैरह से, ठीक है। फिर क्या हुआ, रेस्पिरेशन का भी चेकअप किया, उसकी रेस्पिरेटरी एक्टिविटी किस तरह की है, पेट ठीक है कि नहीं उसका, ठीक है। और फिर उसके बाद C N S, C N S में चेक चेकअप किया कि कोई दिमागी बीमारी तो नहीं है। फिर अपन ने उसको गोली दवाई दी, उसके हार्मोन का regulation किया कि किस तरह से thyroid hormone का regulation करना है। तो देखते हैं एक्शन ऑफ thyroid hormone. सबसे पहले देखते हैं basal metabolic rate. Basal metabolic rate क्या है? बेसल फंक्शन जो अपन के एक लेवल पर रेगुलेट रहते हैं कि कम से कम इतनी एनर्जी तो चाहिए ही है इसको काम करने के लिए, तो वो अपन को मेंटेन करने के लिए क्या करना चाहिए, उतनी एनर्जी देना चाहिए। जैसे कि अपन की रेस्पिरेटरी फंक्शन है तो अब टाइडल वॉल्यूम क्या है, बेसल मेटाबॉलिक रेट पे है, मतलब इतना तो कम से कम चाहिए ही है, ठीक है। तो उसको मेंटेन करने के लिए कुछ ना कुछ एनर्जी चाहिए पड़ेगी। तो ये thyroid hormone जो है एक एनर्जेटिक हार्मोन है। ये क्या करवाता है, एनर्जी जो भी अपन की स्टोर करी गई, जैसे अपन ग्लूकोज को कर लेते हैं ग्लाइकोजन में स्टोर, फैट को भी स्टोर कर लेते हैं, तो इन सबको तोड़ता है, बोलता है अब भी मुझे पूरी एनर्जी चाहिए, इस तरह का हार्मोन है, ठीक है। तो thyroxine increase the metabolic activities in most of the tissues, लगभग सभी टिश्यूज़ में क्या करता है, ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी बढ़ा देता है। It increase B M R, basal metabolic rate, by increasing the oxygen consumption of the tissue. तो ऑक्सीजन कंजप्शन जैसे इसने बढ़ा दिया तो उतना ज़्यादा फिर क्या होगा, वहाँ पे मेटाबॉलिज्म होगा, और जितना ज़्यादा मेटाबॉलिज्म होगा तो ज़्यादा एनर्जी निकलेगी। एक्शन ऑन प्रोटीन्स, अब प्रोटीन में क्या करता है, प्रोटीन बनवाता है। तो thyroid hormone increase the synthesis of proteins in the cells, ठीक है। The protein synthesis is accelerated by following ways, कौन कौन से, तो अब प्रोटीन सिंथेसिस में क्या क्या होता है, आपने पढ़ा होगा जेनेटिक्स में, नीट में पढ़ा था ना कि सबसे पहले डीएनए से आरएनए बनते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन के बाद फिर क्या आता है, ट्रांसलेशन ऑफ आरएनए। तो और फिर इसके आगे आगे की एक्टिविटीज़ आ जाती हैं। इसके साथ साथ आपको दो और जोड़ देना है, कौन कौन सा, माइटोकॉन्ड्रिया की एक्टिविटी भी इंक्रीज हो जाती है और साथ ही सेल्यूलर एंजाइम। सेल्यूलर एंजाइम क्यों? क्योंकि भाई मेटाबॉलिक एक्टिविटी ज़्यादा बढ़ रही है तो और ज़्यादा एंजाइम भी इंक्रीज हो जाएंगे ताकि आसानी से जो अपन की रिएक्शन है वो हो पाए, ठीक है। इसके बाद आता है एक्शन ऑन कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। अब मैंने आपको बताया था एनर्जी प्रोड्यूस करवानी है तो कार्बोहाइड्रेट जितना स्टोर होगा पूरा तोड़ देगा ये। Thyroxine stimulate the metabolism of carbohydrate, increase glucose uptake by cells. अब सेल्स के पास जितना भी मतलब ब्लड में घुला हुआ है या जितना भी अपन खा रहे हैं पूरा पूरा सेल्स के अंदर आ जाएगा या स्टोर्ड वाला। Increase the break down of glycogen into glucose, तो ग्लाइकोजन को पहले ग्लूकोज में कर दिया और फिर ग्लूकोज का अपन क्या एनर्जी में यूज कर लेंगे। साथ ही ग्लूकोनियोजेनेसिस, जहाँ नियो आ गया मतलब ये जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं उनके थ्रू क्या बना रहे हैं अपन, ग्लूकोज बना रहे हैं। तो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के थ्रू ग्लूकोज को बनाना क्या बोलते हैं अपन, ग्लूकोनियोजेनेसिस। तो वो इनऑर्गेनिक तो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के थ्रू भी अपन ग्लूकोज बना रहे हैं, तो इसमें क्या हुआ, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस के थ्रू ग्लूकोज बनाने को क्या बोल दिया अपन ने, ग्लूकोनियोजेनेसिस बोल दिया है, ठीक है। Action on fat metabolism, thyroxine decrease the fat storage. तो फैट स्टोरेज को क्या कर देता है, कम कर देता है। क्यों? क्योंकि अब यूज करना है उसको एनर्जी में। Fat is converted into free fatty acid and transported by blood. Free fatty acid में कन्वर्ट होकर ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता रहता है, होता रहता है। इस तरह से फ्री फैटी एसिड लेवल क्या होता है, ब्लड में बढ़ जाता है और वो उसको तोड़ने लगता है, यूटिलाइज करने लगता है एनर्जी के रूप में। इसके बाद क्या होता है, एक्शन ऑन बॉडी टेम्परेचर। तो बॉडी टेम्परेचर क्या बढ़ जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी निकल रही है। तो hormone increase the heat production in the body by accelerating various cellular metabolic process and increasing B M R. तो बी एम आर को भी इंक्रीज करता है, इस वजह से क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। Action on growth, thyroxine accelerate the growth of body specially growing children. Growing children में ग्रोथ के लिए अफेक्ट करता है, ठीक है। अगर अच्छा प्रॉपर थायराइड अपन का thyroid hormone है ना तो वेल ग्रोथ हो पाती है। Thyroxine is important to promote growth and development of brain during fetal life and first few years of life. अब ग्रोथ तो साथ साथ करा है, इसके साथ साथ क्या करवा रहा है, बॉडी ग्रोथ के साथ साथ अपन का जो मेंटल ग्रोथ है वो भी हेल्प, उसको ग्रोथ करवाने में भी हेल्प कर रहा है। मतलब अगर इसकी कमी हो गई तो मेंटली डिफॉर्म हो जाएगा अपन का जो भी बच्चा रहेगा, ठीक है। Action on blood, thyroxine accelerate erythropoietic activity and increase blood volume. तो एरिथ्रोपोइटिक एक्टिविटी ये वाला मैंने आपको एरिथ्रोपोइटिन में बताया था, जब हार्मोन पढ़ाया होगा तो उसमें बताया था कि जो अपन का thyroid hormone है वो उस पर ये भी इफेक्ट डालता है कि एरिथ्रोपोइटिक एक्टिविटी बढ़ा देता है, बोन बोन मेरो पर इफेक्ट करके, ठीक है। Action on cardiovascular system, cardio देखिए लगभग सब एक्टिविटी बढ़ चुकी है तो अब हार्ट बीट भी बढ़ ही जाएगी। Thyroxine increase the overall activity of cardiovascular system. It directly acts on the heart and increases the heart rate and force of contraction. दो मेन चीज़ें हमेशा याद रखनी है, हार्ट की अगर एक्टिविटी इंक्रीज हुई तो ये दो चीज़ें जरूर इंक्रीज हो रही होंगी, हार्ट रेट और फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। Cardiac output increase and blood pressure भी क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है।
एक्शन ऑन रेस्पिरेशन, तो रेस्पिरेटरी एक्टिविटी भी बढ़ेगी। Thyroxine increase the rate and force of respiration. फिर आता है action on gastro intestinal tract, तो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट पे क्या करता है, भूख लगाता है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करता है, फूड इंटेक को बढ़ाता है। तो thyroxine increase the appetite and food intake, it also increase the secretion and movement of GI tract. ज़्यादा से ज़्यादा क्या निकलेंगे, हार्मोन्स निकलेंगे, एंजाइम निकलेंगे और जीआई ट्रैक्ट की मूवमेंट होगी, इससे जल्दी से जल्द खाना पचने लगेगा और अपन को एनर्जी तुरंत मिल जाएगी, ठीक है। Action on central nervous system, तो देखिए अभी मैंने बताया था कि किस तरह से वो मेंटल ग्रोथ में हेल्प कर रहा था, तो सीएनएस पे एक इफेक्ट मतलब इंपॉर्टेंट इफेक्ट डाल रहा है। Thyroxine is essential for development and maintenance of normal function of central nervous system. Thyroxine is a stimulating factor for the central nervous system, तो इसकी वजह से अच्छे से डेवलपमेंट हो पाता है, नॉर्मल फंक्शन भी ये करवा रहा है, ठीक है। So the person is having anxiety, अगर अब क्या करता है कि ये क्या स्टिमुलेट कर रहा है, स्टिमुलेट कर रहा है तो क्या जो बंदा रहेगा जिसमें थायरोक्सिन हार्मोन बहुत ज़्यादा है तो वो ज़्यादा सोचेगा, बहुत ज़्यादा चीज़ों के बारे में सोचेगा, तो उसके क्या ज़्यादा चिंता लगी रहेगी, एंजाइटी टाइप की फील होगी। तो person is having anxiety complexes, excess worries in hypo hyperthyroidism, ठीक है। और जब कम होगा तो उसमें क्या रहेगा, चिल रहेगा वो, leads to lethargy and excessive sleep, मतलब आराम से लेटा हुआ है, ठीक है। जैसा कि शायद ये सिम्टम्स आप बोल सकते हैं कि अपन को पेपर के टाइम पे हो सकते हैं। Regulation of thyroid hormone, role of pituitary gland, तो पिट्यूटरी ग्लैंड किस तरह से रोल करती है, सबसे पहले देखो क्या होता है, हाइपोथायरॉयडिज्म, सॉरी हाइपोथैलेमस, ठीक है, हाइपोथैलेमस होता है, वो किसको बोलता है, पिट्यूटरी ग्लैंड को, ठीक है। और पिट्यूटरी ग्लैंड किसको बोलती है अपन की, थायराइड ग्लैंड को। अब इधर से क्या निकलना है अपन का, हार्मोन निकलना है, तो एक तो इधर ब्लॉकेज कर दो, इधर भी ब्लॉकेज कर दो, दो रास्ते ये रोक सकते हैं। और फिर यहाँ पे फीडबैक, फीडबैक के थ्रू कि अगर ये बहुत ज़्यादा कम हो रहा है तो उस तरह से अपन कर सकते हैं। तो ये दो तीन तरह से अपन regulation कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं क्या कर रहा हूँ, इधर से जो हार्मोन सिक्रीट होता है जैसे कि थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, उसको ही कम कर दूंगा मैं, और यहाँ से जो सिक्रीट होता है थायराइड रिलीजिंग हार्मोन, तो इसको भी कम कर सकता हूँ मैं, ठीक है। तो दो काम कर सकता हूँ। Role of pituitary gland, pituitary gland के क्या क्या रोल होते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड के क्या क्या रोल होंगे, कंट्रोल बाय सिक्रीशन, ये क्या थायराइड जो थायरॉक्सिन हार्मोन रहता है उसको कैसे कंट्रोल करता है, TSH from anterior pituitary, major factor जो इसको रेगुलेट करता है रिलीज ऑफ thyroid hormone, ठीक है। ये सबसे मेजर फैक्टर है जो thyroid hormone को रिलीज कर रहे हैं, जो रेगुलेट कर रहा है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज करवा के ये क्या thyroid hormone को रेगुलेट करेगी, या उसी को क्या है थायरॉक्सिन हार्मोन, ठीक है। रोल ऑफ हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस का क्या है, यह thyroid stimulating secretion by secretion regulating TRS secretion.
अब हाइपोथैलेमस का क्या रोल है? रोल ऑफ हाइपोथैलेमस, ये टीएसएच को रेगुलेट करता है। ये क्या पिट्यूटरी पे काम करेगा मतलब, ठीक है, रेगुलेटिंग टीआरएच सिक्रीशन। तो ये टीआरएच को जिस, जिस हिसाब से टीआरएच निकलेगा उस हिसाब से टीएसएच निकलेगा। फीडबैक कंट्रोल में क्या आता है, खुद का रेगुलेट करना। अगर कोई मान लीजिए जो हार्मोन निकालना था अगर वो ज़्यादा हो गया तो वो खुद अपने आप को फीडबैक दे देगा कि हाँ पिट्यूटरी को बोल देगा अब मत निकालो, अब ये टीएसएच की ज़रूरत नहीं है, या हाइपोथैलेमस को बोल देगा कि तुम टीआरएच मत निकालो। तो ये एक बार देख लेते हैं इस वाले में, ठीक है। तो जब कभी लो B M R, लो B M R मतलब एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, उतना अपन के जो बेसल फंक्शन है वो नहीं, जितनी एनर्जी चाहिए थी वो उस हिसाब से नहीं हो पा रहे हैं। लेप्टिन, लेप्टिन जो होता है वो क्या करवाता है, भूख भी कम करवा देता है और एनर्जी की रिक्वायरमेंट भी कम कर देता है। तो जब ये हार्मोन ये बढ़ जाए या फिर क्या हो जाए अल्फा मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये हार्मोन बढ़ जाए तो ये क्या करवाते हैं, एनर्जी को कम करवा देते हैं। तो तब क्या होता है, अपन का स्टिमुलेशन हो जाता है किसका, हाइपोथैलेमस का, ठीक है, कि तुम टीआरएच निकालो। और जब एक्सेस आयोडीन, आयोडीन ज़्यादा हो गया तो फिर क्या ज़्यादा बढ़ रहा होगा थायरॉक्सिन हार्मोन, या फिर स्ट्रेस, स्ट्रेस ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, या फिर सोमेटोस्टेटिन ये ग्रोथ इनहिबिट कर रहा है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड या डोपामिन, इस तरह के कोई फैक्टर निकल रहे हैं तो फिर क्या होगा, इनहिबिशन होता है। तो हाइपोथैलेमस क्या करता है, थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन निकालता है। अब थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन क्या करता है, एंटीरियर पिट्यूटरी से निकालता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहाँ पे काम करता है, थायराइड ग्लैंड पे, और थायराइड ग्लैंड से क्या थायराइड हार्मोन निकलते हैं जो कौन होते हैं, T three and T four. तो ये अपने आप को फीडबैक इनहिबिशन के थ्रू भी कंट्रोल कर लेते हैं कि हम हमारी जो क्वांटिटी है एक्सेस हो गई, इस वजह से क्या होगा कि इसका सिक्रीशन कम कर दो, तो इन दोनों पे नेगेटिव फीडबैक भी डाल सकता है। तो इस तरह से इसका regulation हो जाता है, ठीक है। तो ये रहे अपन के थायरॉक्सिन के फंक्शन, सॉरी thyroid hormone या थायरॉक्सिन वही है उसके function. Thank you guys, please like share and subscribe the channel.